जय श्री गणेश दोस्तों, welcome to New Diamond Classes. मैं अर्जुन खरे आप सभी के सामने आपके अपने YouTube channel new diamond classes में स्वागत करता हूं। जैसे कि आप सभी को पता है, आप लोगों ने थंबनेल पे देख ही लिया होगा, हमने ये नई सीरीज स्टार्ट करी है, किसकी, MPGK plus GK GS। ठीक है, आप सभी को पता है डेली पाँच बजे, डेली पाँच बजे आपको ये क्लास मिल जाएगी बाकायदा। देखिए पाँच बजे, ठीक है, इस टाइम टेबल में नहीं लिखा हुआ है पर आप यहाँ पे एडिट कर लीजिएगा। तीन बजे के बाद में पाँच बजे आपकी MPGK की क्लास है, MPGK plus GK GS। इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें पचास क्वेश्चन हमने हर इस सीरीज में हम लोग डेली पचास पचास क्वेश्चन करेंगे। वह महत्वपूर्ण प्रश्न जो पिछले एग्जाम्स में आए हुए हैं और आने की संभावना है आने वाले एग्जाम्स में भी, तो बिल्कुल ध्यान रखेंगे। देखिए अब बहुत सारी क्लासेस चल रही है, एक बार डिस्कस कर लेते हैं जिसको नहीं पता है। देखिए सुबह साइंस की क्लास लगती है टॉपिक वाइज, जो कि दस बजे लगती है, स्ट्रेटेजी के बारह बजे, साइंस की क्लास तीन बजे मैथ्स क्वेश्चंस की, और अब पाँच बजे ये क्लास जो कि आप लोग देख रहे हैं अभी MPGK plus GK GS की, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की MPGK की टॉपिक वाइज क्लास लगना स्टार्ट कर दी है, हमने नई सीरीज स्टार्ट करी है, आप सभी को पता होगा सात बजे, ठीक है, बिल्कुल। और रात की नौ बजे आपकी मैथ्स की क्लास जो कि नूतन मैम लेती हैं, ठीक है। इतनी सारी क्लासेस होने के बाद क्या करना है आपको, बस ध्यान से पढ़ाई करना है, आपको समय कहीं भी उधर उधर वेस्ट नहीं करना है, ज़्यादातर अपनी पढ़ाई को समय देना है। इसलिए आपकी ये क्लासेस हमने कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस, हमारा टारगेट ये है कि कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस करवाने हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास हमारी फटाफट। आप लोग वीडियो लाइक और शेयर कर दिया होगा उम्मीद है। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, लोकसभा का पूरा कार्यकाल डैश का होता है। तो लोकसभा का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? बिल्कुल पांच वर्ष, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। फोर्ट विलियम कोलकाता में डैश नदी के किनारे पर स्थित है। तो कौन सी नदी के किनारे पर स्थित है? बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन ए हुगली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। सिविल अवज्ञा आंदोलन शुरू किया गया था, तो कब शुरू किया गया था फ्रेंड्स? बिल्कुल नॉर्मल सा क्वेश्चन है, सभी को पता है उन्नीस सौ तीस, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। तो सिविल अवज्ञा आंदोलन कब शुरू किया गया था? उन्नीस सौ तीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिख सिखों के नवे गुरु कौन थे? तो सिखों के नवे गुरु कौन थे? नॉर्मल सा क्वेश्चन है, ठीक है, ऑप्शन डी बिल्कुल गुरु तेग बहादुर, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, ठीक है। ये सब देखिए ये गुरु जी के जो सिखों के गुरु हैं, मैंने बारह बजे वाली क्लास में ये टॉपिक कवर करवा दिया है, जिसने नहीं देखी है स्टैटिक जी के क्लास वो भी देखिएगा, कमेंट सेक्शन में आपको सभी क्लासेस मिल जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, इंचियन एशियाई खेल दो हज़ार चौदह में भारत द्वारा जीते स्वर्ण पदकों की संख्या क्या है? तो कितने स्वर्ण पदक जीते थे? बिल्कुल ऑप्शन सी ग्यारह, ठीक है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, उमा भारती के बाद कौन मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने? कई बार बोला लिस्ट याद कर लो, बिल्कुल सही जवाब बाबूलाल गौर, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भौगोलिक रूप से भारत का सबसे छोटा राज्य, तो नॉर्मल सा क्वेश्चन, सदाबहार क्वेश्चन, गोवा, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है गोवा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा की सतह पर गहरे गड्ढे कहलाते हैं, क्या कहते हैं उन गहरे गड्ढों को? बिल्कुल क्रेटर्स, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से एक आपदा प्राकृतिक आपदा नहीं है, उसे पहचानिए। तो भैया कौन सी आपदा जो कि प्राकृतिक आपदा नहीं है? बिल्कुल शहरीकरण के लिए वनोन्मूलन, ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्र के संदर्भ में इनमें से कौन सा बड़ा महाद्वीप है? तो भैया बताइए क्षेत्र के हिसाब से सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? अरे बिल्कुल बहुत शानदार, बी एशिया, एशिया इसका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, जमनी नदी का उद्गम कहाँ है? बताएंगे जमनी नदी का उद्गम कहाँ से हुआ है? ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब सागर इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी प्रदेश के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करते हैं? तो भैया कौन करते हैं किसी प्रदेश की राज्यपाल की नियुक्ति? बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस पर्वत के तिब्बती नाम का अर्थ विश्व की देवी माँ है? तो किसके पर्वत के तिब्बती नाम का अर्थ विश्व की देवी माँ है? बिल्कुल सही जवाब माउंट एवरेस्ट, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ख्याल गायन के लिए विख्यात इंदौर घराने की स्थापना किसने की थी? तो किसने की थी? नॉर्मल सा question, Aamir Khan, option C इसका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2016 में डैश को दादा बाल फाल्के साहब, ठीक है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो किसको 2016 में दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? बिल्कुल के विश्वनाथ, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए, और वर्तमान में किसको किया गया था? अमिताभ बच्चन जी को। ठीक है, बिल्कुल ध्यान रखेंगे इस बात का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ताप्ती नदी का मूल है, ताप्ती नदी का मूल क्या है? बिल्कुल मुल्ताई, बैतूल के मुल्ताई से, ऑप्शन ए बिल्कुल right answer. Next question, Bori वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो बोरी वन्यजीव अभयारण्य किस जिले में है? बिल्कुल नॉर्मल सा राइट आंसर इसका होशंगाबाद, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सिस्टर निवेदा निवेदिता के नाम से किसे जाना जाता है? तो सिस्टर निवेदिता के नाम से किसे जाना जाता है? बिल्कुल मार्गरेट नोबल, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर। चलिए आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? बिल्कुल नरेंद्र मोदी, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? वर्तमान जो भी वर्तमान में प्राइम मिनिस्टर होते हैं इंडिया के, और अभी वर्तमान में कौन है? नरेंद्र मोदी जी। चलिए आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ऑस्कर जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो ऑस्कर जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? भानु अतैया, बिल्कुल ऑप्शन डी। फैशन डिजाइनिंग के लिए इनको मिला था भानु अतैया जी को ऑस्कर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्षा अकादमी कहाँ स्थित है? तो रक्षा अकादमी कहाँ पर स्थित है? बिल्कुल देहरादून, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन संगीत कला का विद्वान सदैव से किन्हें जाना जाता है? किसे जाना जाता है? बिल्कुल तानसेन, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने अभिज्ञान शकुंतलम, कुमार संभव एवं रघुवंशम जैसी प्रसिद्ध नाटक लिखे थे? किसने लिखे थे? बिल्कुल कालिदास, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय बालिका दिवस देश को मनाया जाता है, तो कब मनाया जाता है बालिका दिवस? बिल्कुल 24 जनवरी, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, 2016 में पुरुष एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी हॉकी टूर्नामेंट किस देश ने जीता? तो कौन से देश ने जीता? बिल्कुल भारत ने जीता, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? नॉर्मल सा क्वेश्चन, हीरा हीरालाल जे कन्हैया, जिसको एच जे कन्हैया भी बोलते हैं, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में एच जे कन्हैया बोलते हैं। चलिए बिल्कुल सही जवाब H J Kanhaiya. Next question, उत्तरी पूर्वी रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? तो उत्तर पूर्वी रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? बिल्कुल गोरखपुर, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। चलिए आगे बढ़े आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वंदे मातरम इनके द्वारा लिखा गया था, तो भैया बताएंगे, सभी को पता है कि वंदे मातरम किनके द्वारा लिखा गया है? बंकिम चंद्र चटर्जी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस का 103वां सत्र देश में आयोजित किया गया था, तो कब आयोजित किया गया था? बिल्कुल मैसूर, ऑप्शन बी इसका right answer. Next question, Sanchi स्तूप का निर्माण किसने कराया? किसने किया था सांची स्तूप का निर्माण? बिल्कुल अशोक द महान, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2017 में भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई के साथ कितने सहयोगी बैंक विलय हुए? तो कितने सहयोगी बैंक विलय हो गए थे? बिल्कुल पांच, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है पांच।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पशु के लिए एक ब्लड बैंक स्थापित करने वाला सबसे पहला राज्य कौन सा बन गया है? बताएंगे आप सभी लोग कौन सा बनेगा? बिल्कुल सही जवाब उड़ीसा, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग, उड़ीसा इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिनेमा में भारत का सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? हर चीज में सर्वोच्च पुरस्कार होता है, तो सिनेमा में कौन सा पुरस्कार होता है? दादा साहब फाल्के, बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन ए इसका right answer. Next question, Tansen संगीत समारोह देश में आयोजित किया जाता है, तो कहाँ आयोजित किया जाता है? बिल्कुल ग्वालियर। तानसेन मतलब ही ग्वालियर और उज्जैन मतलब कालिदास। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। कुंडमकुलम नाभिकीय विद्युत परियोजना देश में स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है? बिल्कुल नॉर्मल सा question, important, very important, C Tamil Nadu. अगला क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की औसत साक्षरता दर क्या है? लिटरेसी रेट मध्य प्रदेश का 69.32, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्वनाथ आनंद देश के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं, तो विश्वनाथ आनंद किसके प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं? बिल्कुल शतरंज, ऑप्शन डी इसका right answer. Next question, Malwa क्षेत्र में सबसे महत्वपूर्ण शहर है, तो मालवा क्षेत्र में सबसे महत्वपूर्ण शहर कौन सा है? बिल्कुल उज्जैन और इंदौर, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यपाल का कार्यकाल कितने का होता है? बताइए कितने कितने वर्ष का होता है राज्यपाल का कार्यकाल? ऑप्शन बी पांच वर्ष, बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, ड्यूस इससे संबंधित है, तो ड्यूस शब्द किससे संबंधित है? बिल्कुल टेनिस, ऑप्शन डी इसका right answer. Next question, home rule league की स्थापना इनके द्वारा की गई, तो किनके द्वारा की गई बताएंगे आप सभी लोग? बिल्कुल एनी बेसेंट, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला गैर अमेरिकी Times person of the year कौन था? तो कौन था? बिल्कुल महात्मा गांधी जी, आप सभी को पता है इसका राइट आंसर। नॉर्मल सा है, काफी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। 2016 में महिला एकल चीन ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट किसने जीता? तो किसने जीता था? बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब ऑप्शन ए पीवी सिंधु। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्वालियर में पैदा हुए प्रसिद्ध सरोद वादक, सभी को पता है कई बार, very important question, Amjad Ali Khan, very very important question, जितनी बार वेरी लगा सकते हो उतनी बार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, 2016 में समुद्र में असाधारण शौर्य के लिए अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का पुरस्कार, बताएंगे आप सभी लोग इसका राइट आंसर क्या होगा? चलिए बिल्कुल जो लोग भी कह रहे कप्तान राधिका मेनन, ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्चतम न्यायालय के मूल अधिकार क्षेत्र में शामिल है। तो क्या अधिकार क्षेत्र में शामिल है? बिल्कुल भारतीय संघ की विभिन्न इकाइयों के बीच विवाद, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वे भारतीय जिन्हें रमन मैग्सेसे रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2016 से सम्मानित किया गया था, वे टीएम कृष्ण और डैश थे। तो एक और कौन थे? एक तो टीएम कृष्ण थे और एक और कौन थे? बिल्कुल बेजवाड़ा विल्सन, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। बेजवाड़ा विल्सन इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, भारत में तेल के कुएं कहाँ हैं? बताइए, भारत में भी तेल के कुएं हैं। काफी लोगों को नहीं पता होगा पर भारत में भी तेल के कुएं हैं। बिल्कुल कहाँ पर है? आसाम, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मृदा की तैयारी के करने के उपरांत इस कृषि अभ्यास अनुसरण किया जाता है। तो किसका अभ्यास किया जाता है फ्रेंड्स? बिल्कुल बुआई, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष में बाघ परियोजना का लोकार्पण हुआ था? तो कौन सी वर्ष में हुआ था फ्रेंड? बिल्कुल 1973-74, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। टाइगर प्रोजेक्ट की बात कर रहे हैं तो कब? 1973 और 74 में। चलिए अगला क्वेश्चन, किस वर्ष में भारत एक गणराज्य बना? तो किस वर्ष में भारत एक गणराज्य बना? बिल्कुल 1950, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए यहीं पे हमारे क्वेश्चन खत्म होते हुए 50 क्वेश्चन मैंने आपके करवा दिए, एकदम बड़ी अति महत्वपूर्ण प्रश्न। क्वेश्चन आपको कैसे लगे, कितने क्वेश्चंस बने, सभी आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे। और लगभग 30 प्लस क्वेश्चंस तो बनने ही चाहिए और मेरे ख्याल से सभी से बन गए होंगे। नहीं बने हैं तो थोड़ी प्रैक्टिस बढ़ाइए, और जिनके बन गए उनके लिए अच्छी बात है क्योंकि ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। टाइम टेबल ये रहा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ये आपकी क्लास 5 बजे की और एक्स्ट्रा क्लास लगाई गई है MPGK+GKGS की वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की क्लास, जिसमें मैं आपको बहुत अच्छी लंबी सीरीज चलेगी है, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता जब तक ये क्लासेस चलेगी, आपको डेली अटेंड करना है। इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करिएगा फ्रेंड्स। थैंक यू, जय श्री गणेश, धन्यवाद।